हमारे साथ बीजेपी विधायक बिलासपुर से और बीजेपी के महासचिव trilok jamwal जी सीधे जुड़े हुए हैं। आपका स्वागत है इंडिया न्यूज पर जम्वाल जी।
धन्यवाद अनिल जी।
आपके शहर में 11 दिसंबर को बड़ा जश्न है, बड़ा कार्यक्रम है। congress की, congress सरकार के कार्यकाल के 2 साल पूरे हो रहे हैं, बड़े-बड़े नेता वहां पहुंचने वाले हैं, लेकिन क्या आपको निमंत्रण मिल गया congress की तरफ से, क्योंकि आप स्थानीय विधायक हैं वहां के?
अभी तक तो कोई निमंत्रण मिला नहीं है,
तो सरकार, सरकार 2 साल का जश्न मना रही है आपके शहर में, आप कह रहे हैं कि कोई काम नहीं किया।
लेकिन निमंत्रण जी
हालांकि बम्बर ठाकुर अभी थोड़ी देर पहले जुड़े थे, वो कह रहे थे कि जरूर बुलाएंगे उनको, हम सबको बुलाएंगे।
नहीं, अगर वो बुलाएंगे, प्रदेश सरकार बुलाएगी तो हम उस पर जरूर विचार करेंगे।
हम्म।
लेकिन मैं तो प्रदेश सरकार से ये जानना चाह रहा था कि बिलासपुर में आप जश्न मनाइए, आपका स्वागत अभिनंदन, लेकिन आप जब जश्न मनाने आए तो बिलासपुर का हिसाब भी बता दें कि पिछले दो वर्षों में आपने बिलासपुर को दिया क्या।
हम्म।
पिछले दो वर्षों में बिलासपुर में आपने कितने फाउंडेशन स्टोन रखे और कितने आपने, अ, उनका लोकार्पण किया। मैं अनिल जी आपके माध्यम से प्रदेश की जनता को यह बताना चाहता हूं कि पिछले दो वर्षों में माननीय मुख्यमंत्री जी चंद दिन पहले बिलासपुर आए थे और यहां हमारी जो गोविंद सागर झील है उसमें सैर सपाटा करके चले गए।
हम्म।
एक भी फाउंडेशन स्टोन उस दिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने बिलासपुर में नहीं रखा। बिलासपुर में माननीय मुख्यमंत्री जी ने अगर कुछ दिया है, प्रदेश सरकार ने कुछ दिया है, तो जब सरकार बनी थी उसके दूसरे दिन ही लगभग हमारे तीस इंस्टीट्यूशन डी नोटिफाई कर दिए, अर्थात तीन ऐसे इंस्टीट्यूशन जो चले हुए थे, चाहे हमारा हरलोग का सब तहसील है, चाहे हमारा आईपीएच का सब डिवीजन था, हेल्थ के सब सेंटर थे, बरमाणा की हमारी पीएचसी थी, एम्स को पानी देने के लिए जो आईपीएच का डिवीजन था, एम्स के अंदर की चौकी थी, सब खत्म कर दिया, सब समाप्त कर दिया, सबको डी नोटिफाई कर दिया।
हम्म। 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 हम्म।
इतना ही नहीं, उन्नीस सौ इकहत्तर से यहां एमएनटी का सर्कल चल रहा था, उसको समाप्त कर दिया।
हम्म।
हमारे लगभग पंद्रह से बीस स्कूल इस बिलासपुर जिला में बंद कर दिए। तो मुख्यमंत्री जी ने और उनकी सरकार ने बिलासपुर में केवल और केवल अगर कुछ दिया है तो बिलासपुर में बंद करने का काम किया है और बिलासपुर के लोगों को दर्द ही दर्द दिया।
ये तो कह रहे हैं कि क्रूज चल गया हमारे राज में, बीजेपी ने कोई काम नहीं किया बिलासपुर में।
ये जो क्रूज है अनिल जी, ये पिछले, मुझे लगता है कि जब मैं बहुत छोटा था तब इससे अच्छा एक क्रूज यहां चलता था ये, और आज वो क्रूज कहां है?
हम्म। हम्म।
पानी नीचे गया, क्रूज गायब।
ये ये कोई एक क्रूज चलाने से आप किसी अर्थव्यवस्था को नहीं बदल सकते। आपने इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में बिलासपुर के लिए क्या किया? आपने नया कौन सा प्रोजेक्ट दिया? क्रूज तो पानी हमारा है, क्रूज के लिए बाहर से ठेकेदार, अगर उसको क्रूज भी मान लें तो आपने टेंडर किया कि कोई पार्टिसिपेट करना चाहता आप आ जाए, यहाँ जितनी बोटें चलती हैं, क्रूज मीन्स एक बड़े वाला बोट आप चला लें।
हम्म।
तो बोट सदियों से उन्नीस सौ बासठ से जब से ये डैम बना है तब से बोट चल ही रहे हैं।
जम्वाल जी, आपने आरोप लगाया कि बम्बर ठाकुर अपनी हार से बौखला गए हैं, उनको एम्स में भर्ती कर देना चाहिए। मैंने सवाल पूछा कि आपने ऐसा कहा है, उन्होंने कहा कि जम्वाल जी सुबह से नशा कर लेते हैं, उनको बोलिए कि टेस्ट कराए पहले।
ऐसा है
हम्म।
जी कि इसमें मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता, लेकिन आप एक ही बात से पता कर सकते हैं, एक बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हिमाचल की राजनीति में और कांग्रेस के शासन में पहली बार किसी पूर्व विधायक ने किसी के बेटे को मारने के लिए सुपारी दी हो, यह हिमाचल के इतिहास में पहली बार हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इतना ही नहीं, इनका बेटा उसमें दो महीने जेल के अंदर रहा, हाई कोर्ट से अभी जमानत मिली है।
जी।
और जब हाई कोर्ट से आप जमानत पे छूट के आए हैं और ये मुझे क्या सर्टिफिकेट देंगे? आपके इनके ऊपर, बम्बर ठाकुर के ऊपर तीस एफआईआर हैं और एफआईआर कराने वाला कौन है? पूर्व में रही डिप्टी कमिश्नर, जब वो डिप्टी कमिश्नर बिलासपुर थी तो उन्होंने एफआईआर कराई है।
हम्म।
आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज के ऑफिसर, उन्होंने एफआईआर कराई है। पूर्व में रहे सीएमओ, चीफ मेडिकल ऑफिसर, उन्होंने एफआईआर कराई है।
हम्म।
और अब जब बम्बर ठाकुर के बेटे ने गोली को अंजाम दिया, एग्जीक्यूट किया, तो एसपी बिलासपुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि बम्बर ठाकुर का बेटा मास्टरमाइंड है।
हम्म।
और मैं ये कहता हूं कि बम्बर ठाकुर मास्टरमाइंड था, इसने ये नई प्रथा, ये नया धंधा अपने बच्चों से करवाना शुरू किया। और ये इ, इ, इतना ही नहीं, इनका यही बेटा एनडीपीएस में अंदर रहा, चिट्टे के केस में अंदर रहे।
एक और हाँ,
और ये पहली बार हुआ कि कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस की सारी व्यवस्था, उसके बाद दो महीने अगर आपका बेटा अंदर रहता है तो आप समझ सकते हैं कि कितनी ग्रेविटी पूरी सरकार बचाने में लगी थी। ये जो कहते हैं कि trilok jamwal क्या करता है, तो trilok jamwal वो शख्सियत है जिसने आपके बेटे को आपके सामने, आपकी सरकार के सामने दो महीने के लिए जेल की सलाखों के पीछे न्याय के अनुसार पहुंचा दिया।
हम्म। जम्वाल जी, एक और आरोप आप पर लगता है कि आप हिमाचल सरकार को अस्थिर करने में लगे हुए भाजपा के लोग। अब cps का मुद्दा है, उसके बाद आप बोल रहे हैं कि विधायकों की सदस्यता रद्द की जाए। ये आरोप लगा रही है कांग्रेस, हमारी सरकार को अस्थिर कर रही है भाजपा।
मैं तो congress पार्टी को यह कहना चाहूंगा और उनकी सरकार को यह कहना चाहूंगा कि आप अपने घर को संभालिए।
हम्म।
कोई भी जो राजनीति में आता है और चुन के जो व्यक्ति आता है, चुन पब्लिक द्वारा चुन लिया जाता है, वो इतना इमेच्योर व्यक्ति नहीं होता। क्या कारण रहा कि आपके छह विधायक आपको छोड़ के चले गए? आप जरा आत्ममंथन कीजिए। और अगर आप कह रहे हैं कि अस्थिर करने की बात, तो इसका मतलब कि congress के अंदर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। यही हम पहले कह रहे थे, यही मैं आज कह रहा हूं।
हम्म।
अब आप देखिए कि पूरे देश भर में congress पार्टी ने अगर किसी प्रदेश की अपनी पूरी ब्लॉक से लेके प्रदेश तक की सारी कार्यकारिणी भंग कर दी, किसी को भी नहीं रखा और कहा कि हम नए सिरे से विचार करेंगे, इसका मतलब congress में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। अगर अपने घर के अंदर ठीक नहीं चल रहा है तो आ, बताने के लिए पड़ोसी को कह दो कि भाजपा वाले हमारी पे टेढ़ी नजर रखे रखे बैठे हैं, वो स्थिर करना चाहते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Trilok Jamwal जी, बहुत बहुत शुक्रिया अपनी बात रखने के लिए और इंडिया न्यूज से जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी।
तो ये थे बीजेपी के विधायक बिलासपुर से जो आरोप लगा रहे थे कि बिलासपुर को इग्नोर किया गया और वहीं उसी शहर में अब congress अपने दो साल के कार्यकाल का जश्न मनाने जा रही है, लेकिन जश्न किस बात का। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, आप देखते रहिए इंडिया न्यूज। नमस्कार।